यूपी के मैनपुरी में खाकी को शर्मसार करती घटना देखने को मिली है। यहाँ एक पुलिसकर्मी को एक युवती के साथ रंगरेलियां मनाते उसकी पत्नी और उसके साले ने रंगे हाथों पकड़ लिया। उन्होंने इसकी पुलिस को सूचना दी तो पुलिस भी मौके पर पहुंच गई। पुलिस सिपाही को अपने साथ लेकर गई है। सिपाही रिजर्व पुलिस लाइन में तैनात बताया जा रहा है। घटना की सूचना मिलने पर एसपी ने सिपाही को निलंबित कर दिया है। मामला कोतवाली क्षेत्र के गोला बाजार का है, जहां आगरा के निवासी सिपाही के तीन वर्ष पहले prem sambandh बांदा की युवती से हो गए थे। उस समय सिपाही बांदा में तैनात था। उसके बाद उसका ट्रांसफर मैनपुरी हो गया। मैनपुरी पुलिस लाइन में तैनात सिपाही गोला बाजार स्थित कमरे में किराए पर रहता था, जहां सिपाही की प्रेमिका का आना जाना था। किसी गुप्त सूचना के आधार पर आज उसकी पत्नी और उसके साले ने युवती के साथ रंगरेलियां मनाते उसे रंगे हाथों पकड़ लिया। पुलिस को सूचना देने के बाद पुलिस सिपाही को अपने साथ ले गई। वहीं पुलिस अधीक्षक अशोक कुमार राय ने प्रथम दृष्टया मामले को देखते हुए सिपाही को निलंबित कर दिया है। ऐसी ही खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Aaj Ki Khabar.